जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे नेपाल वर्सेस यूएई के बीच में खेला जाएगा दूसरा ओडीआई का मुकाबला। इसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बोल दूं, अभी जो हम देखेंगे वो महज एक अपना डेमो टीम होगा। फाइनल टीम में जो भी बदलाव होगा उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है। आप इसी वीडियो के चले जाइएगा कमेंट सेक्शन में और सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके आप सभी को वहां पे ज्वाइन कर लेना है। और दोस्तों जैसे कि मैंने फर्स्ट ओडीआई में आप लोग को बोला था, जो चीज़ वही मैच में हुआ, हम लोग का रिजल्ट भी वहाँ पर अच्छा रहा। बस दिक्कतें क्या आई कि लाइनअप नहीं आया था, तो लाइनअप नहीं भी आया था उसके बावजूद जो मैंने वीडियो में टीम दिए थे ग्यारह के ग्यारह प्लेयर आप लोग का खेला हुआ था। रोहन मुस्तफ़ा और बासिल हमीद हमारे कैप्टन बीसी थे। अब यहाँ पे दोस्तों विनिंग परसेंटेज को लेकर बात कर लूँ तो यूएई की टीम क्लियर फेवरेट होंगी, इसके विनिंग चांसेस आपको दिख जाएंगे यहाँ पे लगभग 70% के आसपास मान लो, और नेपाल के विनिंग चांसेस दिखेंगे 30% के आसपास, वो भी जब कुछ अनएक्सपेक्टेड हो जाए तो। नेपाल के स्टार प्लेयर आपको लमिछाने यहाँ पे मिसेज और दिखेंगे। हमने जब पहला मैच कवर किया हुआ था हमने सारे डिटेल्स यहाँ पे कवर किए थे, तो हम नहीं चाहेंगे कि सेम डिटेल्स आप लोग को फिर से बताएं, आप लोग का टाइम को किल कर लें। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं कि मैच नंबर जो वन खेला गया था वहाँ पर आखिर हुआ क्या था। उससे पहले दोस्तों देखते हैं प्लेइंग इलेवन। तो बात करें यूएई की तरफ से आपको खेलते दिखेंगे वसीम, वी अरविंद, रिजवान कैप्टनसी कर रहे हैं, मुस्तफ़ा, आलिशान शाहरुख, बसील हमीद, आयान अफजल खान। भाई साहब पिछले मैच में क्या स्पेल डाले थे, दस ओवर में चौदह रन देके आई थिंक तीन या चार विकेट लिए थे। अहमद रजा सिद्दीकी, सिद्दीकी का स्टैट्स हमेशा से नेपाल के सामने अच्छा रहा है, भले पिछले मैच में इन्होंने ज़्यादा स्पेल ना डाला हो। हजरत बिलाल और जहूर खान। अब दोस्तों बात करूं सामने नेपाल की तरफ से आपको दिखेंगे यहाँ पे अर्जुन सौद, आरिफ शेख, जी मल्ला, रोहित पौडेल। नेपाल के सबसे तगड़े बल्लेबाज रोहित पौडेल हैं, हरिशंकर शाह, दीपेंद्र सिंह ऐरे, उसके अलावा कुशल भुर्तेल, सोमपाल कामी, गुलशन झा और यहाँ पे करण केसी, ललित राजवंशी। ये गुलशन झा दोस्तों ऐसे प्लेयर हैं जिससे मैंने हैंडशेक किया हुआ है, तो आप समझ सकते हो कि अगर ये हमसे हैंडशेक किया हुआ है तो नेपाल टीम तक पहुंचने में कितना स्ट्रगल किया होगा। आप लोग जरूर इसको मिनी जीएल जीएल में ट्राई कीजिएगा। बाकी बात करें यूएई की, पहले वहां पे टॉस जीत के बल्लेबाजी हुआ था जहां पे 263 रन यूएई ने खड़ा किए थे बोर्ड पे। वसीम 44, अरविंद 40, रिजवान 2, मुस्तफा तिरपन, आलिशान यहाँ पे 29 किए थे, बासिल हमीद 14, अफजल खान 26, अहमद राजा 27, जुनैद सिद्दीकी एक रन। इधर से गेंदबाजी में करण केसी डाले थे दस ओवर उनसठ रन जीरो विकेट, सोमपाल कामी दस ओवर सड़सठ रन एक विकेट, ललित राजवंशी बेहतरीन प्लेयर है भाई सब, डोमेस्टिक सर्किट में काफी विकेट लिया हुआ है, दस ओवर एक माइडन छत्तीस रन जीरो विकेट, गुलशन झा छः में छब्बीस रन दो विकेट, हरिशंकर शाह पाँच ओवर छब्बीस रन जीरो विकेट, दीपेंद्र सिंह ऐरे आठ ओवर तीस रन एक विकेट, कुशल भुर्तेल एक ओवर आठ run zero wicket. Death bowling को लेकर बात कर ले, करण केसी सोमपाल कमी दिखेगा आपको, लेकिन मैंने कई दफा देखा है दीपेंद्र सिंह ऐरे भी अपने आप को डेथ में लेके आ जाते हैं। बल्लेबाजी में अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा अर्जुन सौद 51 किए थे, आसिफ शेख 12, मल्ला 0, रोहित पौड्योल एक, हरिशंकर शाह आठ, दीपेंद्र सिंह ऐरे 54, कुशल भुर्तेल छह रन, सोमपाल कमी तीन, गुलशन झा उन्नीस रन और करण केसी तीन, साथ में राजवंशी छह किए थे। गेंदबाजी में जुनैद सिद्दीकी विकेट नहीं लिए थे। उसके अलावा हजरत बिलाल छह ओवर तेईस run zero wicket, Ayan Afzal Khan दस ओवर चार मैडन चौदह रन चार विकेट, जहूर खान सात ओवर एक मैडन इक्कीस रन एक विकेट, रोहन मुस्तफ़ा नौ ओवर सत्ताईस रन एक विकेट, बसील हमीद छह ओवर एक मैडन अठारह रन एक विकेट दो विकेट, अहमद राजा पाँच ओवर उनचालीस रन एक विकेट, रिजवान एक में एक रन और वसीम यहाँ पे एक ओवर एक मैडन और ना विकेट लिए थे और दोस्तों ना ही यहाँ पे उन्होंने रन कंट्रीब्यूट किया हुआ था। अब दोस्तों यहाँ पे आइए हम देखते हैं players to watch batting section में नेपाल की तरफ से बात कर ले तो आसिफ शेख ने लास्ट के आठ मैच में 312 रन किए, ऑलमोस्ट 40 का बैटिंग एवरेज, स्ट्राइक रेट इनका 86 का है। दीपेंद्र सिंह ऐरे लास्ट के 10 मैच 241 रन, 26 का बैटिंग एवरेज, अड़सठ का स्ट्राइक रेट है। ध्यान रखिएगा ये ओडीआई के मैं बात कर रहा हूँ। बी अरविंद लास्ट के 10 मैच तीन सौ तिरासी रन, बयालीस का बैटिंग एवरेज, चौंसठ का स्ट्राइक रेट। मुस्तफा सात मैच दो सौ अड़सठ रन, चौवालीस का बैटिंग एवरेज, छियासठ का स्ट्राइक रेट। सोमपाल कमी लास्ट के दस मैच सोलह विकेट, इकोनॉमी पाँच का स्ट्राइक रेट तीस का। करण केसी आठ मैच पंद्रह विकेट, इकोनॉमी लगभग पाँच के आसपास, स्ट्राइक रेट छब्बीस के आसपास। अहमद राजा दस मैच सोलह विकेट, इकोनॉमी पाँच के आसपास, स्ट्राइक स्ट्राइक रेट तैंतीस का। लेकिन दोस्तों अब वो अहमद राजा फिलहाल नहीं रहे। हाँ मैं मानता हूं कि अगर इनका दिन सही रहा तो दो तीन विकेट आपको दे देंगे, लेकिन पहले वाला जो बात था दस ओवर बाईस रन तीन विकेट, दस ओवर अड़तीस रन तीन विकेट, ऐसे करके अब नहीं गेंदबाजी कर रहे हैं। बसील हमीद दस ओवर बारह रन, सॉरी दस मैच बारह विकेट, इकोनॉमी लगभग चार के आसपास कह सकते हो या फिर साढ़े तीन चार के बीच में कह सकते हो, स्ट्राइक रेट सैंतीस के आसपास। अब दोस्तों स्ट्राइक रेट का मतलब ये होता है कि नॉर्मली इतने बॉल में जाके उनको विकेट मिल जाता है। और आपको मैं एक स्टेट्स बता देता हूं कि इस मैच से पहले जो दो मैच हुआ था वहां पे back to back man of the match रहे थे कौन, रोहन मुस्तफ़ा। अब दोस्तों आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेकर। विकेट के पीछे मैंने वी अरविंद को लिया हुआ, आप लोग आसिफ शेख को लेके जा सकते हो। ये सौद आप लोगों के लिए डिसेंट वन पिक बनेंगे। बात करूं बैटिंग में, रोहित पौडेल आपकी टीम में होना चाहिए, रिजवान को ट्राई कर लीजिए, वसीम मोहम्मद या फिर दोस्तों यहाँ से आप लोग जी मल्ला में से किसी एक को ट्राई कर लीजिए। मैंने यहाँ पे वसीम मोहम्मद को ट्राई जगह दिया अपनी टीम में। ऑलराउंडर से दीपेंद्र सिंह ऐरे, मुस्तफ़ा बी हमीद। अब जिस तरीका से पिछले मैच में अफजल खान ने गेंदबाजी की, आपके लिए एक मजबूरन पिक अच्छे बन जाएंगे। बॉलिंग में सोमपाल कामी जीजा को ड्रॉप कर दो भाई साहब। उसके अलावा करण केसी मस्ट पिक आपके लिए होंगे, जहूर खान को ट्राई कर लीजिए। एक गेंदबाज जिसको मैं रिकमेंड करूंगा कि अगर आप रिस्क एफर्ट कर सकते हो तो लेके जा सकते हो, उसका नाम है जुनैद सिद्दीकी। ऐसे गेंदबाज हैं जो आपको नया बॉल से ही अपने दिन में दो तीन विकेट लेके दे देंगे। बात करूं फाइनल टीम प्रीव्यू को लेके, वी अरविंद, पौडियोल, रिजवान मोहम्मद, ऑलराउंडर से मुस्तफ़ा, दीपेंद्र सिंह ऐरे, बसील हमीद, आयान खान या फिर अफजल खान। बॉलिंग में सोमपाल कामी, करण केसी, जहूर खान को मैंने जगह दिया हुआ है। बात करूं कैप्टन वीसी को लेकर तो मेरे अकॉर्डिंग आपके लिए ये तीन, करण केसी प्लस वी अरविंद, ये पांच अच्छे खासे कैप्टन वीसी के पिक बन जाएंगे।
मैंने फिलहाल के लिए अपनी टीम के कैप्टनसी का जो भार है वो सौंपा है मुस्तफ़ा को, वीसी मैंने दिया बी हमीद को। अगर मेरे फाइनल टीम में कोई बदलाव होगा तो उसका अपडेट मैं आप लोगों को टेलीग्राम चैनल पे कर दूंगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और समझदारी से दोस्तों इन सब मैचेज में जीएल मिनी जीएल ज़्यादा से ज़्यादा ट्राई कीजिए।